नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr Tarun और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज का एक छोटा सा वीडियो है आपको एक जनरल इन्फॉर्मेशन देने के लिए। अगर आप पोस्ट कोविड पेशेंट हैं और आपको सीने में दर्द रह गया है या फिर आपको पल्पिटेशन होती है, मतलब आपका हार्ट काफ़ी तेज़ तेज़ धड़कता है, दिल की धड़कन आपको तेज़ मिलती है, पल्स आपकी हंड्रेड प्लस में रहती है, एक सौ दस चल रही है, एक सौ बीस चल रही है, तो ऐसे में अगर आप एलोपैथिक मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं उससे आप जो है जल्दी ठीक हो जाएंगे। आपने एलोपैथिक मेडिसिन यूज़ कर ली हैं और आपकी कंडीशन ठीक नहीं हो पा रही है और आप कोई होम्योपैथिक मेडिसिन ढूंढ रहे हैं तो ये उसी के लिए वीडियो है। तो सिंपली देखा जाए तो कोरोना सभी जानते हैं कि लंग्स को ज़्यादा इफेक्ट करता है, हमारे लंग्स इसमें ख़राब होने शुरू हो जाते हैं और बाद में लंग्स में इन्फ्लेमेशन होती है, निमोनिया होता है कोविड में और बाद में वो कमज़ोर हो जाते हैं। सिंपली आप इस तरीके से समझ सकते हैं। पेशेंट के अंदर कोरोना का इन्फेक्शन ठीक हो गया है लेकिन पेशेंट का सांस फूल जाता है, पेशेंट को घबराहट बेचैनी हो जाती है, पेशेंट को सांस लेने से पेशेंट को दर्द हो रही है, चुभन हो रही है। तो ऐसी कंडीशन में आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन लानी है, ब्राइनिया एल्बा। ब्राइनिया एल्बा ये चेस्ट पेन के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है, खास करके जहाँ पे आपको इंस्पिरेशन करने से, गहरा सांस लेने से आपको चुभन आपकी बढ़ रही है, जो आपका दर्द है वो आपका बढ़ रहा है, तो ऐसे में आपको ब्राइनिया एल्बा थर्टी आपको लानी है। किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर आपको मिल जाएगी, किसी भी होम्योपैथिक डॉक्टर के पास आपको मिल जाएगी। तो ब्राइनिया थर्टी आप लाइए, इसकी पाँच पाँच बूंदें दिन में तीन बार आप इसको इस्तेमाल कीजिए। केवल पाँच दिन के लिए आपको इस्तेमाल करना है। थोड़े से दो तीन चम्मच पानी में आप इसकी पाँच बूंद डाल लीजिए और आप इसको दिन में तीन बार लीजिए। खाने से पहले ले लीजिए या खाने के बाद ले लीजिए। खाने में आपको बीस मिनट का गैप रखना है कि मेडिसिन ले ली तो खाने में आपको बीस पच्चीस मिनट तक आपको कुछ नहीं खाना है, ठीक है। तो जहाँ पे ये सिम्टम आपके अंदर है और आपको सीने में दर्द है, थोड़ा सांस भी फूल रहा है आपका, गहरी सांस लेने में आपको जो चुभन हो रही है, दर्द आपका बढ़ रहा है, तो आपको ब्राइनिया एल्बा ठीक कर देगी, कोई भी इसमें समस्या आपको नहीं होगी। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है दोस्तों इसके अंदर, अगर आप पहले से कार्डिक पेशेंट हैं जिनको हार्ट की प्रॉब्लम है या आपका लिपिड प्रोफाइल काफ़ी बढ़ा हुआ था और आपका हाई बीपी अब रहता है, तो आपको ऐसे में कार्डियोलॉजिस्ट से ज़रूर मिलना चाहिए, जिससे कि पता लग सके कि आपके हार्ट के अंदर तो कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं चल रही है। सेकंड आता है दोस्तों कि हमारा जो हार्ट काफ़ी तेज़ तेज़ चलता है, हमारी पल्स जो है काफ़ी बढ़ी हुई है, घबराहट बेचैनी भी रहती है, तो दोस्तों ऐसी समस्या में आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन लानी है जिसका नाम है ट्रैंक्विल टैबलेट। ये आप लाइए, ये एस बी एल की टैबलेट आपको मिल जाएगी, काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। तो ये आपकी चिंता, घबराहट, बेचैनी, पल्पिटेशन, नींद कम आना, इन सारी चीज़ों को ये टैबलेट्स कवर करती हैं। तो आपने इसकी डोज लेनी है। आपकी प्रॉब्लम अगर ज़्यादा बढ़ी हुई है तो एक बार में आप इसकी तीन टैबलेट्स लीजिए, दिन में तीन बार आप लीजिए, बिना पानी के। ये टैबलेट आपको इसी तरीके से यूज़ करनी है, चूस के आपको ये मेडिसिन खानी है। ये मेडिसिन आपको खाना खाने के बाद इस्तेमाल करनी है। आप देखेंगे पहले ही दिन से आपको रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। जो आपको बीच बीच में पल्पिटेशन हो रही थी, जो आपकी पल्स काफ़ी तेज़ चल रही थी, जो आपको नींद कम आ रही, तो पहले ही दिन से आपको काफ़ी अच्छा रिलैक्स मिलना शुरू हो जाएगा और आप देखेंगे आपकी पल्स जो है हंड्रेड से नीचे हो गई है, पल्पिटेशन आपको होनी बंद हो गई है, ठीक है, आपका जो हार्ट है वो नॉर्मल स्थिति से धड़क रहा है। तो आप इस टैबलेट को लाइए, ये भी आपको किसी भी होम्योपैथिक स्टोर पे मिल जाएगी, डॉक्टर के पास मिल जाएगी, नहीं तो आप इसको ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आप इसकी तीन टैबलेट खाइए, दिन में तीन बार खाइए। जिनके अंदर कम प्रॉब्लम है तो आप दिन में केवल आप इसको एक ही बार इस्तेमाल कीजिए। आप इसकी तीन टैबलेट बिना पानी के आप ऐसे इसको ले लीजिए, शाम के समय में आप इसको लीजिए। कोशिश कीजिए हल्का हल्का योगा करने की, ज़्यादा योगा नहीं करना है, ज़्यादा अपने आप पे प्रेशर नहीं देना है, थोड़ा थोड़ा जितना भी आपसे हो सकता है आप उसको कीजिए, ठीक है। और अकेले मत रहिए, ज़्यादा सोचिए मत, बिजी आप रहिए, यही सारी चीज़ें होती हैं जिससे कि आप ठीक रह सकते हैं। इन दोनों मेडिसिन का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आपकी कोई भी मेडिसिन साथ में चल रही है, कोई मल्टीविटामिन चल रहा है, कोई मेडिसिन आपकी ऐसी चल रही है ताकत की जो आपने, जो डॉक्टर साहब ने चलाई हुई है, तो उन मेडिसिन के साथ भी आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। कोई भी मेडिसिन आप आगे पीछे कर लीजिए, एक घंटे का गैप आपको करना ज़रूरी है। तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.